नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज जो देखने वाले हैं वो देखने वाले हैं अपना BA 2nd Semester वालों के लिए, ठीक है। रहने वाला है हिस्ट्री का लेक्चर नंबर जो जाएगा वो जाएगा 20 बार, ठीक है। इससे पहले भी मैंने 19 लेक्चर आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, अगर नहीं देखे तो बिल्कुल आप देख लीजिएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या फिर हमारी साइट जो आपको यहाँ पर नीचे चल रही है नोट्स बहुत सारे मिल जाएंगे, ठीक है। जिस किसी का आप नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसका भी नोट्स आपको वहां पर मिल जाएगा। तो जिस किसी का भी आप कोई भी चाहे बी हो, बी के, BA हो, B.Com हो, Bsc हो, चाहे आप कोई भी कंपटीशन की तैयारी करते हो तो भी आपको सारी की सारी बुकें बिल्कुल फ्री मिल जाएंगी आपको, ठीक है। कुछ परचेस होंगी, बाकी अगर ऐप्स डाउनलोड करोगे तो बिल्कुल फ्री आपको सबको देखने को मिलेंगे। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको पैसे पे करने पड़ेंगे, ठीक है। अगर ऐप डाउनलोड करना चाहते हो तो बिल्कुल फ्री आपको आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। तो आज का जो क्वेश्चन रहने वाला है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है अभी अकबर से संबंधित, क्योंकि हम यूनिट नंबर 4 पर पहुंच चुके हैं, ठीक है। यूनिट जो हमारी हो जाती है वो थर्ड, ठीक है। यूनिट जो हमारी थर्ड हो जाती है वो हमने कंप्लीट कर ली, वो हमने क्या कर ली, कंप्लीट कर दी, जिसमें हमने क्या क्या पढ़ा था, ठीक है, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी, ठीक है, वो सारा के सबने पढ़ लिया। और हमने कौन से पढ़ लिए, और बात करते हैं कौन, बाबर पढ़ लिया, हुमायूं पढ़ लिया। अब हम किसे देखेंगे, अकबर को देखेंगे, जो गुलाम वंश में हो जाता है। किसमें, गुलाम वंश में जो हो जाता है अपना, ठीक है, ध्यान रखना यहां पर क्या हो जाएगा, गुलाम वंश में, ठीक है भाई, किसमें हो जाता है, गुलाम वंश में हो जाता है। गुलाम वंश में हमने बाबर पढ़ लिया था, उसका बेटा हुमायूं पढ़ लिया। अब कौन आता है, अब आता है अकबर, ठीक है। अब हम किसको पढ़ने वाले हैं भाई, अकबर को देखने वाले हैं। आज का जो लेक्चर होगा अकबर से संबंध होगा। यूनिट नंबर 4 से हमारा क्या देखने को मिलेगा, अकबर देखने को मिलेगा। तो आपको ये मुगल शासक जो होते हैं सारों की सारा, जितने भी मुगल शासक हैं सभी के नाम याद होने चाहिए। 7 मुगल शासक आपके रहे हैं, कौन कौन से आपको यहाँ पर ट्रिक बन जाती है, भाज सब। पहली है बाबर, दूसरा है, आ, हुमायूं उसका बेटा, फिर अकबर, फिर उसका बेटा जहांगीर, फिर हो जाता है शाहजहां, फिर औरंगजेब हो जाता है शाहजहां का बेटा, और फिर हो जाता है बहादुर शाह जफर, ठीक है। तो सभी को देखने वाले हैं सीरीज बाय सीरीज, जैसे कि हमारा बाबर हो गया, हुमायूं हो गया, आज हम अकबर को देख लेते हैं फटाफट, ठीक है। तो इसको याद कर लेना है आपके लिए भी कि ये भी क्वेश्चन जो होते हैं वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपके बनते रहते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं यूनिट नंबर 4, क्वेश्चन नंबर अपना स्टार्ट होता है कौन सा भाई, ये क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 20 और लेक्चर नंबर भी अपना कौन सा है, 20 हो जाएगा, ठीक है। तो बात करते हैं अकबर द्वारा स्थापित मनसबदारी प्रणाली का वर्णन कीजिए। अकबर ने मनसबदारी प्रणाली चलाई थी, ये आपका MCQ क्वेश्चन यहां से बन जाएगा कि भाई मनसबदारी जो प्रणाली है वो किसने चलाई थी, है ना। MCQ क्वेश्चन यहां से बन सकता है आपके एग्जाम में कि मनसबदारी जो प्रणाली है वो किसने चलाई थी, तो किसने चलाई थी, अकबर ने चलाई थी, ठीक है। तो इस प्रणाली का आपको क्या करना है, वर्णन करना है। या इस प्रकार से भी क्वेश्चन ये बन सकता है कि अकबर द्वारा स्थापित सैनिक प्रबंध।
अथवा मनसबदारी का वर्णन करो। सैनिक प्रबंध भी कभी दे सकता है और मनसदारी दे सकता है, बात एक ही है, चाहे आप सैनिक प्रबंध कह लो चाहे आप मनसदारी कह लो, क्योंकि आपको देखने को ज्यादातर एग्जाम में मिलेगा मनसदारी, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि मनसदारी जो प्रथा है, जो प्रणाली है, ये किसने चलाई थी? तो यह अकबर ने चलाई थी। बढ़ते हैं, अब पहले देखेंगे उत्तर आपको बता रखा है, आपको उत्तर डालना है, ठीक है। उसके बाद एक बॉक्स बनाना है, जो भी आपको अकबर के बारे में जानकारी है, मुगल साम्राज्य के बारे में जानकारी है, इसमें आप लिख सकते हो, ठीक है। इसमें आप लिख सकते हो अकबर के बारे में जितनी जानकारी है, आप पहले अकबर के बारे में लिखिएगा, ठीक है। उसके बाद में मुगल साम्राज्य कितने शासक हैं आप उनको लिख दीजिएगा सीरीज वाइज, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनर को पता चल जाए कि हाँ आपने कुछ पढ़ रखा है और आपने थ्योरी जो है बिल्कुल अच्छी और सटीक लिखी होगी, ठीक है। तो आपको बॉक्स बनाकर बिल्कुल लिखना है। उसके बाद ही क्या करना है, इसकी प्रस्तावना लिखना है। क्या प्रस्तावना हेडिंग डालना है, तो इसको देख लेते हैं प्रस्तावना के लिए। अकबर जानता था कि एक शक्तिशाली सेना के अभाव में ना तो शांति की स्थापना हो सकती है और ना ही राज्य का विस्तार हो सकता है, ठीक है। राज्य का विस्तार करने के लिए क्या सेना चाहिए बहुत बड़ी, और शांति स्थापित करने के लिए कोई दूसरे देश हमारे देश पर आक्रमण ना करे, है ना, हमारे राज्य पर आक्रमण ना करे, तो इसके लिए भी सेना शक्तिशाली बहुत जरूरी हो जाती है। वही यहां पर दे रखा है। फिर बात करते हैं, अकबर से पहले जागीरदारी प्रबंधन चला आ रहा था। कौन? जागीरदार। मैंने आपको पढ़ा रखा है कि जागीरदारी किसे कहते हैं, जो सैनिक वगैरह होते थे, ठीक है, जो सैनिक वगैरह होते थे, जो भर्ती हुआ करते थे सैनिक, ठीक है, राज्य की जो सेना होती है उसमें, तो उसको क्या दिया जाता था? जागीर दी जाती थी। क्या? जागीर दी जाती थी। इसने जागीर को, जागीर जो प्रथा थी, प्रबंधन था, उसको समाप्त कर कर क्या चलाई थी? इसने मानसदारी चलाई थी। तो वही यहां पर हम पढ़ रहे हैं। परंतु अकबर ने देखा कि जागीरदारी, जो जागीरदार हैं, ठीक है, क्योंकि जागीरदारी यहां चल रही है, जागीरदार जो हैं वो घोड़ों, घुड़सवारों एवं सैनिकों को पर्याप्त मात्रा में नहीं रखते हैं। वह जितना होना चाहिए था उतना नहीं रखते हैं, बल्कि सरकारी पैसे को वह अपने ऐश्वर्य में व्यय करते थे, है ना, व्यय करते थे। अकबर ने अपनी सेना संगठन जागीरदारी प्रबंधन से के स्थान पर मनसदारी प्रबंधन किया। जागीरदारी को क्या कर दिया उन्होंने? समाप्त कर दिया और उसके स्थान पर क्या चलाई? मनसदारी प्रबंधन चलाया, ठीक है। कौन सा लाया? बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। मनसदारी प्रथा चलाई थी, किसको समाप्त कर कर? जागीरदारी प्रबंधन को समाप्त कर कर, ठीक है। बढ़ेंगे।
हाँ भाई, किसकी चलाई? मनसदारी प्रबंधन इन्होंने चलाया। आगे बढ़ते हैं। अब हमारी हेडिंग नंबर सेकंड देखने को मिलती है, वो हो जाती है मनसदारी प्रबंधन का तात्पर्य। मनसदारी प्रबंधन जो था उसका तात्पर्य क्या है, इसको यहां पर हम देखेंगे। तो मनसदारी सेना के संगठन का एक ऐसा प्रबंधन था, मनसदारी जो था वो सेना का एक ऐसा संगठन कह सकते हैं, सेना के संगठन का ऐसा एक प्रबंधन था जिसमें हर मनसदार अपने पद एवं मनसब, पद एवं मनसब के अनुसार घुड़सवार रखता था। इसे इस प्रकार डिवाइड किया गया कि जिस प्रकार से उसका पद है उतने वह घोड़े रखेगा, ठीक है। इस प्रबंध में मनसदार बादशाह द्वारा मासिक वेतन प्राप्त करता था। जो मनसदार हुआ करता था वह मासिक वेतन प्राप्त करता था अकबर के थ्रू, ठीक है। बढ़ते हैं, थर्ड हमारा जो हो जाती है हेडिंग वो हो जाती है कि मन मनसब जात एवं सवार। कौन? मनसब जात और सवार, ठीक है। मनसब जात एवं सवार, इसको पढ़ोगे तो बिल्कुल समझ में आएगा। मनसब एक फारसी शब्द है जिसका अर्थ है कार्य या पद। मनसब क्या है? मनसब का जो अर्थ होता है या तो कार्य होता है या क्या होता है, पद होता है। वह व्यक्ति जो मनसब प्राप्त करता था मनसदार कहलाता। वही बात यहां पर हो रही है, जो व्यक्ति मनसब, जो व्यक्ति पद ग्रहण कर लेता था या फिर कोई कार्य करता था पद के तहत, ठीक है, तो वह क्या कहलाता था? मनसदार कहलाता था। अकबर ने अपने बहुत से सैनिक एवं राजनीतिक अफसरों को मनसब या ओहदा, मनसब भी कह सकते हैं, ओहदा भी कहते हैं, ठीक है, इसे, मगर यहां पर मनसब ही कहा जाएगा, ठीक है, मनसब या फिर ओहदा प्रदान किए। उसने मनसब का विभाजन दो भागों में कर दिया, पहला हो जाता है जात और दूसरा हो जाता है सवार, ठीक है। जात का अर्थ होता है व्यक्तिगत पद, व्यक्तिगत पद, और सवार का अर्थ होता है घोड़ों की गिनती पद। क्या है? घोड़ों की गिनती का पद के अनुसार घोड़ों की गिनती, है ना, घोड़ों की गिनती, घोड़ों की गिनती या पद के अनुसार घोड़ों की गिनती। देखो जात के अनुसार वो सैनिक आते थे, जैसे व्यक्ति हो जाता है लड़ने के लिए जाते हैं ना, तो वह हो जाते हैं जात के अंदर, और सवार के अंदर वो आते थे जो घुड़सवार के थ्रू लड़ाइयां करते थे, ठीक है। तो इन्हें दो भागों में इन्होंने क्या कर दिया, विभाग को डिवाइड किया। आगे बढ़ते हैं, जो हमारी फोर हेडिंग हो जाती है वो हो जाती है मनसदारी प्रबंधन की प्रमुख बातें। कौन सी? मनसदारी प्रबंधन की प्रमुख बातें, जो मुख्य बातें होती हैं वो हम यहां पर देखेंगे। पहली जो मुख्य बात हो जाती है मनसदारों का अलग अलग पदों में विभाजन। जो मनसदारों थे उनको अलग अलग पदों में इन्होंने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, जो कि ये आ, कह सकते हैं एक दूसरे से बेहतर बन सके, ठीक है। अकबर ने जात एवं सवार पदों को तीन भागों में विभाजित किया। कितने भागों में? तीन भागों में डिवाइड किया। वह मनसदार, प्रथम वर्ग का मत, आ, प्रथम वर्ग का मनसबदार कहलाता था जिसके जात और सवार पद बिल्कुल बराबर होते थे। कैसे? वह कहलाते थे जिनके जात और सवार, मतलब जो पैदल यात्री हैं वह, ठीक है, या कह सकते हैं व्यक्ति, जितने व्यक्ति और जितने घुड़सवार, जितने घोड़े अगर बराबर हैं तो वो क्या कहलाएंगे? वह प्रथम वर्ग के कहलाएंगे। भाई जात और सवार पद बिल्कुल बराबर हो तो वह क्या कहलाएंगे? प्रथम वर्ग के अंतर्गत आते थे। वह मनसदार जो कि अपने जात पद के आधे घोड़े रखता था, जो उसका जात पद है उससे अगर वह आधे घोड़े रखेगा, ठीक है, मतलब सैनिक हैं दो और घोड़ा रखेगा एक, तो वो कौन सी श्रेणी में आएगा? वो द्वितीय श्रेणी का मनसदार कहलाता था। ठीक है, मनसदार जो कि अपने जात पद से आधे से भी कम, अब कोई है दो, मतलब तीन लोग हैं, ठीक है, तीन लोग हैं और अगर वह एक घोड़ा पाल रहा है तो वो क्या करेगा? तीन लोग के थ्रू एक घोड़ा पालेगा, तो वो तृतीय श्रेणी में आते थे। मतलब जात पद से आधे से भी कम घोड़े रखता था, वह तृतीय श्रेणी का मनसदार कहलाता था। अभी इसके नियम भी हैं, वो हम आगे देखने वाले हैं। दस सैनिकों वाला मनसदार, देखो यहां पर दस सैनिकों वाला मनसदार उस समय सबसे छोटा था। कितना? दस सैनिकों वाला मनसदार, जिसके दस सैनिक हुआ करते थे, वह मनसदार उस समय का सबसे छोटा हुआ करता था। सबसे बड़ा दस हजार सैनिकों का, कितना? सबसे बड़ा जो मनसदार था वो दस हजार सैनिक रखता था और सबसे छोटा मनसदार जो था वो दस सैनिकों को रखता था, जो कि बाद में अकबर ने बढ़ाकर बीस हजार कर दिया था। कितना? बीस हजार कर दिया था। हर मनसदार को एक घुड़सवार को दो घोड़े देना आवश्यक था। कह सकते हैं हर मनसदार जो था को एक घुड़सवार तथा दो घोड़े देना आवश्यक था। अगर आपके पास एक मनसदार है कि एक व्यक्ति जो घोड़े से लड़ने वाला है, तो आप एक तो दोगे हमें व्यक्ति, क्या दोगे? एक दोगे व्यक्ति और दो कौन दोगे? दो दोगे आप घोड़े। ठीक है, दो घोड़े देने पड़ते थे और एक व्यक्ति पर दो घोड़े देना पड़ता था प्रत्येक मनसदार के लिए। ठीक है, वही यहां पर दे रखा है, एक घुड़सवार को दो घोड़े देना आवश्यक था। अब बढ़ते हैं आगे की ओर। सेकंड जो पॉइंट हो जाता है हमारा, वो हो जाता है मनसदारों की नियुक्ति। मनसदारों की नियुक्ति कैसी होती थी ये देख लेते हैं। मनसदारों की नियुक्ति बादशाह स्वयं करता था और मनसदार अपने पद पर तब तक ही रह सकता था जब तक बादशाह की इच्छा हो। सात हजार मनसदार शाही परिवार के सदस्यों तथा बहुत निकट संबंधियों को दिया जाता था। जो सात हजार मनसदार वाले होते हैं या परिवार के व्यक्ति होते हैं या सदस्य या बहुत निकटी निकटतम जो संबंधी थे उनके लिए ही सात हजार वाला मनसदार दिया जाता था। मैं दे रखा है यहां पर।
उदाहरण स्वरूप यह मनस यह मनसब राजा मानसिंह राजा मानसिंह हो जाते हैं और मिर्जा कोका, कौन? मिर्जा को, को, कोका को ही दिया गया था। जो सात हज़ार वाले हो जाते हैं मनसदार, वो किस किस को दिया गया था? एक तो हो जाते हैं राजा मानसिंह और एक हो जाते हैं मिर्जा कोका, दो को ही प्रदान था सात हज़ार वाला मनसदार। बारह हज़ार मनसब मात्र शहजादों को दिया जाता था। बात करते हैं सात हज़ार जब वाला जो था वो किस किस को प्राप्त था? महाराजा मानसिंह को, मिर्जा कोका को। और जो बारह हज़ार वाला मनसदार हो जाता है वो किसको तो वो किसको था भाई? ये हो जाता है शहजादे जो थे राजा के, मतलब पुत्र वगैरह हो जाते हैं, ठीक है, जो शहजादे होते हैं उनको कितना बारह हज़ार वाला दिया जाता था, ठीक है, इतने तक इनकी लिमिट थी। आगे बढ़ते हैं फिर जो थर्ड वाली यूनिट हो जाती है, थर्ड वाली सॉरी थर्ड पॉइंट आता है मनसदारों का वेतन। अब मनसदारों का वेतन किस प्रकार से था वो देखते हैं। मुगल मनसदारों को बहुत अच्छा वेतन मिलता था जो कि अधिकतर नकद ही होता था। कभी-कभी तो किसी जागीर को पूरी पूरी आमदनी ही उन्हें वेतन के रूप में दे दी जाती थी। अपने घोड़ों, घुड़सवारों इत्यादि का खर्च मनसदारों को स्वयं की आय में से निकालना पड़ता था कि अगर आप घोड़े पालोगे तो खर्चा आप स्वयं निकालोगे, ठीक है। यद्यपि मनसदारों पर यह बहुत अधिक भार था, तथापि उनके रहन सहन का स्तर बहुत ऊंचा था, क्योंकि उन्हें आयकर नहीं देना पड़ता था। जो आयकर वगैरह होते थे वह उन्हें नहीं देना पड़ते थे। एक पंचहारी मनसदार को, जो पंचहारी मनसदार होता है, पांच हजार जो पालता है घोड़े वगैरह, उसको तीस हजार रुपए, कितने? तीस हजार रुपए मासिक वेतन। और द्वितीय वर्ग का जो मनसदार होता था उसे उनतीस हजार मासिक वेतन, ठीक है, रुपए मासिक वेतन। और जो तृतीय वर्ग का होता था उस मानसदार के लिए अट्ठाईस हजार रुपए मासिक वेतन दिया जाता था। तीस हजार एक कम उनतीस हजार एक कम अट्ठाईस हजार मानसदारों को दिया जाता था, जो तीन भागों में डिवाइड किए गए थे। इसके अतिरिक्त हर मनसदारों को हर घुड़सवार के लिए दो रुपए, कितने? जो घुड़सवार हुआ करते थे उन्हें प्रत्येक दिन के हिसाब से दो रुपए दिए जाते थे। कितने? दो रुपए दिए जाते थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हेडिंग की ओर। नेक्स्ट हेडिंग जो मनसदार संबंध हो जाती है वो हो जाती है मनसदारों के कर्तव्य। जो मनसदार थे उनके कर्तव्य क्या क्या थे वो देख लेते हैं। मनसदारों या तो स्वयं ही सेनापति बनकर युद्ध क्षेत्र में भेजे जा सकते थे, जो मनसदार हुआ करते थे, जो घोड़ों को पालते थे और जो सैनिकों को रखते थे, ठीक है, या तो वो खुद सैनिक बनकर, मतलब जो सेनापति हो जाता है खुद सेनापति बनकर मनसदार युद्ध को भेजे जाते थे, या उन्हें किसी और मनसदार को सेनापति के रूप में स्वीकार करना पड़ता था।
उन्हें किसी विद्रोह को दबाने के लिए, राज्य का विस्तार करने के लिए कभी भी बादशाह द्वारा बुलाया जा सकता था। जो मनसदार होता था, घोड़े और जो सैनिक पालता था, ठीक है, हमने पीछे देखा था कि जो पहला होता था वो बराबर सैनिक और बराबर घोड़े पालेगा। दूसरा क्या होता था, आधे सैनिक आधे घोड़े, आधे सैनिक आ, कह सकते हैं आ, घोड़े होंगे दो और एक सैनिक पालेगा। उसके बाद घोड़े होंगे बहुत सारे और एक दो सैनिक पालेगा, मतलब लिमिट से, मतलब दो से कम पालेगा, आधे से कम, ठीक है। तीन प्रकार के थे। वही यहां पर देखा है कि जो वहां का मनसदार हुआ करता था वही युद्ध में सेनापति बनकर जाया करता था। पांचवा जो पॉइंट हो जाता है वो हो जाता है मनसदारी प्रबंध के गुण। जो मनसदारी प्रबंध था उसके गुण क्या क्या थे यहां पर देखने वाले हैं। जागीरदारी प्रथा के दोष का अंत, जागीरदारी प्रथा जो कि अब तक अंदर से सड़ चुकी थी, जो जागीरदारी प्रथा थी वो बिल्कुल सड़ चुकी थी, कह सकते हैं बहुत ही पुरानी हो चुकी थी, जिसमें बहुत से दोष आ गए थे, अब अब समाप्त हो गई थी। अब क्या हो गई, जागीरदारी समाप्त कर दी, ठीक है, मनसदारी वहां पर आ गई। मनसदारों को अपने वेतन लेने बादशाह के पास हर माह आना आवश्यक था। इसके कारण बादशाह को अपने हर मनसदार की गतिविधि अच्छी तरह पता रहती थी। अगर वह हर माह आएगा वेतन लेने के लिए, सामने आएगा वेतन लेगा, तो उसकी जो जानकारी है वो सारी की सारी पता चलती रहती थी, ठीक है। इसलिए हर महीना क्या करता था, हर मंथ वेतन दिया करता था। बात करते हैं भ्रष्टाचार का अंत। इससे क्या हुआ, भ्रष्टाचार का अंत देखने को मिला। कुछ इतिहासकारों का मत है कि मनसदारी प्रथा के कारण भ्रष्टाचार का एक सीमा तक अंत हो गया। मनसदार की मृत्यु के पश्चात उसकी समस्त संपत्ति पर राज्य का अधिकार हो जाता था। इसी कारण मनसदारों में संपत्ति एकत्रित करने की भावना लगभग समाप्त हो गई थी, क्योंकि मनसदार जो हुआ करते थे उनके मरने के बाद जितना भी साम्राज्य हुआ करता था, इनका कह सकते हैं जितनी भी संपत्ति हुआ करती थी मनसदार की, वो सब किसके अंडर आ जाती थी, जो वहां का बादशाह हुआ करता था उसके अंतर्गत आ जाती थी। फिर बात करते हैं योग्यता के आधार पर मनसब विस्तार। क्या योग्यता के आधार पर ही मनसबों को चुना जाता था? तो जागीरदारी प्रथा के तहत मनसदारी प्रबंधन पैतृक नहीं थी। पैतृक मतलब कहते हैं कि वंशानुगत, ठीक है, कि भाई मैं हूं तो मेरा बेटा ही बनेगा, ठीक है, तो वह नहीं थी, कह सकते हैं पैतृक नहीं थी। अकबर ने मनसदारों का वितरण पैतृक आधार पर ना करके योग्यता के आधार पर करना प्रारंभ कर दिया। तरक्की भी योग्यता के आधार पर मिलती थी। जो तरक्की हुआ करती थी, जिस प्रकार से उनका मैंड हुआ करता था, जिस प्रकार से उनकी योग्यता हुई करती थी, उसी प्रकार से उन्हें पद दे दिया जाया करता था।
आगे बढ़ते हैं। ये हो जाता है सांप्रदायिक एवं जाति की भावना कमजोर पड़ गई। क्या हो गई? सांप्रदायिक और जाति की जो भावना थी वो क्या पड़ गई यहां पर? कमजोर पड़ गई, ठीक है। तो बात करते हैं मनसबदारों की सेना में अलग अलग जातियों के लोगों लोगों जो कि हिंदू एवं मुसलमान दोनों थे को मिला आ, लिया जाता था। हिंदू और मुसलमान जो थे दोनों को यहां पर लिया जाने लगा अकबर के शासनकाल में, ठीक है। एक साथ रहने के कारण उसमें बंधुत्व की भावना जागृत हो गई और सारे देश में भाईचारे के माहौल का जन्म हुआ, ठीक है। तो इस प्रकार से कह सकते हैं हिंदू और मुस्लिम सेना यहां पर देखने को मिलती है, ठीक है। हिंदू बाबर हो जाते हैं, सॉरी बाबर तो कट्टरपंथी था, ठीक है, अकबर के शासनकाल में। फिर बात करते हैं शक्तिशाली सेना। कौन? शक्तिशाली सेना। क्योंकि अकबर जब दोनों को मिला लिया, राजपूत भी यहां पर आ गए, हिंदू मुसलमान सभी लोग भाईचारा में रह रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर जो शक्तिशाली सेना का क्या हुआ, एक कह सकते हैं उद्भव हुआ। मनसदारी प्रबंधन में हर एक घुड़सवार के पास घोड़ा होना आवश्यक था। जो भी घुड़सवार हुआ करता था हर एक घुड़सवार के पास एक घोड़ा होना लाजमी था। जब तक यह प्रबंधन रहा मुगलों की सेना शक्ति कभी शिथिल नहीं हुई। जब तक ये प्रबंधन कह सकते हैं मनसदारी प्रबंधन रहा, तब तक जो सेना थी वो शिथिल नहीं हुई, कमजोर नहीं पड़ी। बात करते हैं हमारी नेक्स्ट हेडिंग हो जाती है, वो हेडिंग पड़ती है शाही खजाने का भार कम हो गया। क्योंकि पहले जमींदार वगैरह हुआ करते थे, जमींदारी खत्म कर दी। जमींदार जमीन जो थी वो किसके, राजा के अस्तित्व में आ गई। जितने भी सैनिक हुआ करते थे उनको पर, पर मंथ क्या दिया जाता था, सैलरी दी जाती थी। तो इस प्रकार से भी इसको कुछ कह सकते हैं, ठीक है। यहां पर जो खजाना होता है, शाही खजाना होता है, वहां पर लाभ देखने को मिला। तो जागीरदारी प्रबंधन में, जागीरदारी में बड़ी बड़ी जागीरें दी जाती थी, इसके कारण खजाने का बहुत नुकसान उठाना पड़ता था। फिर देखा है मनसबदारी प्रबंधन में मासिक वेतन दिया जाता था, इस कारण ही खजाने का नुकसान की बजाय फायदा होने लगा, वही यहां पर दे रखा है। आगे देखते हैं नेक्स्ट हेडिंग हमारी हो जाती है मनसबदारी के दोष। क्या मनसबदारी प्रथा थी उसके दोष कौन कौन से आते हैं वो देख लेते हैं। पहला हो जाता है ऐश्वर्य को बढ़ावा, मतलब जो ऐश्वर्य कहते हैं कि कि ऐश्वर्य है ना, ऐश करना, वही बात यहां पर आती है। ऐश्वर्य को बढ़ावा देखने को मिलता है, जैसे कि देखा है कुछ इतिहासकारों का मानना है कि मनसबदारी ने ऐश्वर्य को बढ़ावा दिया। मनसबदारी की मृत्यु के पश्चात उसकी सारी संपत्ति पर राज्य का कब्जा हो जाता था। इसी कारण मनसबदार अपने जीवन में खूब ऐश्वर्य का जीवन जीते थे, अपनी समस्त संपत्ति को अपने ऐश्वर्य पर खर्च कर देते थे। क्योंकि नियम क्या थे, अगर जो मनसदारी है वह उसकी मृत्यु हो जाएगी तो उसका सारा साम्राज्य किसके अंदर आ जाएगा, राज्य के अंतर्गत हो जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट हो जाता है अपना, नेक्स्ट हेडिंग हो जाती है मनसदारी के दोष को, दोष हो जाता है, वह हो जाता है नैतिकता का पतन। क्या हुआ, नैतिकता का पतन देखने को मिला। कुछ भ्रष्ट कर्मचारी एवं मनसदार आपस में मिल जाते थे और बादशाह को दौरे, बादशाह जब बादशाह का दौरा हुआ करता था, ठीक है, उस समय मध्य एक दूसरे के घोड़े लेकर बादशाह को पूरा कोटा दिखा देते थे, ठीक है। तो कह सकते हैं यहाँ पर भी भ्रष्टाचार देखने को मिलता है कि अगर वो दूसरे राज्य से आ रहा है यहाँ पर कोई बादशाह देखने के लिए, तो दूसरे के यहाँ से ले आएंगे, ठीक है, कि हमारे यहाँ पे भेजो, तुम्हारी जरूरत पड़ेगी तो यहाँ से ले जाना, ठीक है। तो इस प्रकार से कोटा पूरा दिखा दिया करते थे और सैलरी पूरा पूरी लिया करते थे। तो यहां पर कह सकते हैं हमारा बीसवां क्वेश्चन हो जाता है, वो हो जाता है अपना समाप्त, ठीक है। हमने मनसबदारी प्रथा को देखा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, क्या है कि मनसबदारी प्रथा, मनसबदारी प्रथा किसने चलाई थी, तो ध्यान रखना किसने चलाई थी भाई, अकबर ने चलाई थी, ठीक है। किसको, जागीरदारी को खत्म करके। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये याद कर लेना है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये पूछा जाता है, ठीक है, तो आगे भी आपको काम में आने वाला है। तो फ्रेंड्स लाइक करना, वीडियो अच्छी लगे शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर पीडीएफ डाउनलोड करना है तो बिल्कुल आपको लिंक दे रखा है, ठीक है, और वैसे पट्टी चल रही है W W W paper hacker dot in हमारी साइट है, तो वहां जाके आप बिल्कुल पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ऐप्स भी मिल जाएंगे और पीडीएफ मिल जाएंगे, जो कुछ आपको अच्छा लगे वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।